Hi hello everyone, it's me Nirita, welcome back to my YouTube channel. और ये मेरा ड्राफ्ट वीडियो है। जब हम लोग मुंबई में थे तब हमने सिद्धिविनायक जी का टेंपल को विज़िट किया था। मुझे टाइम नहीं मिल रहा था ये वीडियो अपलोड करने का। सो आज गणेश चतुर्थी है तो इसी दिन में, अच्छा दिन में मैं ये वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। और मैं आप सभी को सिद्धिविनायक मंदिर का दर्शन कराना चाहती हूँ। सो बने रहे मेरे साथ, लास्ट तक देखना वीडियो को। मुंबई का एकदम फेमस मंदिर है ये और यहाँ पे बहुत गणेश जी का पूजा होते हैं। मैंने जब घर से मैं मुंबई गई थी तब भी मैंने सोचा था कि मेरा बेटी जब junior miss india का विनर बनेगी तो हम लोग एक बार ज़रूर माथा टेक के आएंगे। तो पापा ने सुन ली और हमने मतलब जैसे आ, फिनाले हुआ उसके अगले दिन ही हम लोग गणपति जी को दर्शन करने चले गए थे। यहाँ पे ज़्यादातर तो शाम के टाइम में बहुत भीड़ रहता है। आ, हम लोग थोड़ा जल्दी चले गए थे क्योंकि धूप भी बहुत था तो हमें वापस भी आना था। उस टाइम थोड़ा इतना भीड़ नहीं था, मंदिर शायद ऊपर थोड़ा काम चल रहा था। और यहाँ अंदर जाने के लिए आपको दो एंट्री का मतलब आ, ऑप्शन मिलेगा, एक वीआईपी है और एक हम लोग जैसे जनरल।
और हम गए यहाँ मतलब जनरल लोकल जो जाते हैं सभी को ये निःशुल्क है, पैसा नहीं देना होता है आपको। लेकिन यू टर्न करके आपको वहीं पे एक बैरिकेड जैसा है, वहीं से आपको टर्न लेते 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 जाना होता है। आज इतना खास तो भीड़ है नहीं।
वीआईपी में भी जा सकते हो आप, आ, उसके लिए पैसा एक्स्ट्रा पैसा देना होता है आपको। तो बाहर बहुत सारे दुकान में आपको चप्पल वगैरह सब रख देते हैं, लेकिन आपको वहाँ से फूल लेना होता है। वहाँ से जिस दुकान से आप फूल लो, लोगे उसी दुकान में आपका चप्पल भी रख देंगे। जैसे कि हमारे बंगाल में दुर्गा पूजा एकदम भव्य रूप से मनाते हैं, वहीं पे मुंबई में गणपति जी का बहुत अलग ही लेवल का वो है, मतलब आ, आस्था है वहाँ का लोगों का। गणपति जी बहुत मानते हैं। और मैंने देखा वहाँ पे जाके कि गणपति जी का इतना सुंदर सुंदर मूर्ति, इतना अच्छा अच्छा देखने में आपको बाहर बहुत सारे दुकान मिलेंगे ऐसे वाले। फाइनली फाइनली हमने अंदर गणपति जी का दर्शन करने का मौका मिला। बहुत भीड़ होने के कारण हम ज़्यादातर मतलब ज़्यादा देर तक वहाँ पे रुक भी नहीं सकते और खड़े भी नहीं हो सकते हैं, क्योंकि वहीं साइड से वीआईपी लाइन जो आते हैं वो फ्रंट रो में चला जाते हैं। तो हमको ऐसा नहीं कि हमको भी नहीं मिला दर्शन करने का। आप वहाँ लोकल जो रास्ता था वहाँ से जाके भी आपको माथा टेकने का ज़रूर एक मौका मिलेगा, लेकिन मैं इतना अच्छा वीडियो नहीं बना पाई। फिर भी आप लोगों को दिखाने की कोशिश है कि मतलब जितना हो सके मैंने लिया है। वो और साइड से ये है वीआईपी लाइन। वीआईपी का सीधा एंट्री करके आप आ, मतलब सिद्धि विनायक जो गणपति बाप्पा का सामने आप डायरेक्ट पहुंच सकते हो। उसके लिए आपको एक्स्ट्रा पैसा देना होता है, तो हम एक्स्ट्रा पैसा दिया नहीं, हम लोग यहीं से दर्शन करने आए। आप जितना आप वीडियो में देख रहे हो उससे बहुत ही सुंदर है बाबा गणपति जी का, सिद्धि विनायक का ये दृश्य अंदर वाला। बापा सबकी मनोकामना पूरी करे और मैं बहुत ही खुश हूँ क्योंकि मैंने जब सुना था, टीवी में देखा था सिद्धि विनायक सिद्धि विनायक, मैं प्रत्यक्ष जाके बापा का दर्शन कराई मेरे पूरे परिवार के साथ। और मेरी बेटी के कारण से ही हम लोग मुंबई देख पाई, देख पाया और सिद्धि विनायक का भी दर्शन हो गई हमारा। तो तो बोलिए गणपति बाप्पा मोरया। और बाहर निकल के हमने लगाया टीका। ख़ास बात ये था कि हम लोग चारों एक साथ था, क्योंकि मेरे हस्बैंड ड्यूटी के वजह से हम हमसे दूर रहते हैं, ज़्यादातर वो घर में नहीं रह पाते हैं। इस और यहाँ आने का ख़ास बात, जिस काम से हम लोग गए थे वो काम हमारा अच्छा हुआ, हम पूरा परिवार साथ में थे। तो पूजा करने के बाद हमने एक वहाँ का प्योर वेज रेस्टोरेंट में गए खाना खाने के लिए। जैसे कि आप सबको पता है, साउथ का फेवरेट डिश इडली, डोसा, सांभर ये सब होते हैं। और कोइंसिडेंट ये था कि हम हम सब मतलब ये डिश बहुत पसंद करते हैं। हमारा फेवरेट फूड है इडली, डोसा, सांभर। बच्चे भी अच्छे से खाते हैं और हम मुझे भी बहुत पसंद है। मेरा प्लेट अभी तक आया नहीं था और ये दोनों लग गए खाने। एक बार भी नहीं पूछा मुझे खाओगे बोल के। खासकर मेरा बेटा <laughs> मुंबई इसीलिए गया था वो पाव भाजी खाने के लिए।
रजनी आंटी आपका पैसा वसूल हो गया बड़ा पाव खा के सक्षम ने।
और ये रहा मेरा प्लेट, मेरा मसाला डोसा, चटनी और सांभर। और हम सबने बहुत एंजॉय करके खाना खाया वहाँ से। प्योर वेज था, सफाई भी बहुत अच्छा था। ख़ास बात ये था कि वो केला के ऊपर, मतलब केला के पात जो होते हैं उसके ऊपर रख के हमें खाना सर्व किया था। मेरी दीदी रजनी देवान और सक्षम का बड़ी, उन्होंने सक्षम का खाने का ख़ास ध्यान रखा था। उसको पता है वो कितना शौकीन है खाने का, तो पाव भाजी जितना हो सके पाव भाजी मुंबई से खा के आना बोल के पैसा सेंड कर दिया था। तो सक्षम ने मुझे लास्ट तक बोला कि मेरा पैसा अभी तक बचा है, बचा है, बचा है। तो यहीं तक था हमारा सिद्धिविनायक मंदिर का दर्शन। कैसा लगा बताना और मेरे साथ बने रहने के लिए सबको दिल से शुक्रिया। Tata, bye bye.